नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल VR ASTROLOGY में। दोस्तों, धनतेरस पर लोग कई वस्तुएं खरीदते हैं, जैसे कि बर्तन, सोना चांदी और अन्य प्रकार की वस्तुएं। परंतु एक बात का आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि धनतेरस के दिन आपको एक नई झाड़ू भी ज़रूर खरीदनी चाहिए। झाड़ू का एक ऐसा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं जो आप अगर करेंगे तो निश्चित तौर से आपके जीवन में धन संपत्ति का स्थायी निवास होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर ज़रूर बरसेगी। तो ये उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। देखिए दोस्तों, हमारे शास्त्रों में झाड़ू को लक्ष्मी का प्रतीक ही माना जाता है। शीतला माता के हाथ में भी झाड़ू लिए हुए वो दिखती हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप धनतेरस के दिन नई झाड़ू लाते हैं तो उसका आपको ये उपाय करना है कि दिवाली की रात जब आप lakshmi pujan करते हैं तो उसमें उस झाड़ू को शामिल कीजिए। lakshmi pujan करने के बाद, सभी देवी देवताओं की पूजन करने के बाद आपको झाड़ू का भी पूजन करना है। झाड़ू का पूजन आपको इस तरह करना है कि झाड़ू पर आपको पहले तो एक लाल धागा बांधना है, उसके बाद उस पर कुमकुम लगाना है और थोड़े से अक्षत अर्पित करने हैं। इसके बाद दीपक से उसकी भी आरती उतारनी है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हम लक्ष्मी जी का आह्वान कर रहे हैं। अगर आप इस तरह झाड़ू का पूजन करते हैं तो इससे लक्ष्मी जी का आह्वान पूर्ण होता है। इसके बाद आपको इस झाड़ू को पूरी रात वहीं पूजा स्थल के आसपास ही रखना है और अगली सुबह से ही नई झाड़ू से आपके घर की सफाई करनी है। एक बात का ये भी ख्याल रखिए कि इस झाड़ू से आपको सिर्फ घर के अंदर ही सफाई करनी है, बाहर इसका उपयोग ना करें और इस झाड़ू पर किसी भी इंसान का पैर नहीं लगना चाहिए, इससे ये झाड़ू अशुद्ध हो जाएगी। तो इस बात का आप विशेष ख्याल रखिए। दोस्तों, अगर इस तरह पूजा करके आप झाड़ू का इस्तेमाल करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके घर में लक्ष्मी जी का वास होता है, क्योंकि दिवाली की रात बहुत ही पवित्र रात होती है। इस दिन माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण करती है और निश्चित तौर पर अगर आप इस प्रकार झाड़ू की पूजा करते हैं, lakshmi pujan करते हैं, तो आपके घर में लक्ष्मी जी खुद आती है और आपके घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जा होती है, दरिद्रता होती है, इस झाड़ू के माध्यम से वो बाहर निकलेगी और आपके घर में स्थायी लक्ष्मी का निवास होगा। तो ये उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। आप निश्चित तौर पर धनवान बनेंगे। आपके घर में जो भी आर्थिक समस्याएं चली आ रही है उनसे आपको मुक्ति मिलेगी। ये उपाय आप ज़रूर कीजिए। धनतेरस के दिन नई झाड़ू लेके आइए और दीपावली के दिन उसका पूजन करके अगले दिन से ही उससे घर की सफाई कीजिए। एक बात का ये भी ख्याल रखिए कि जब आप नई झाड़ू ले आएँ तो ये इसका मतलब ये नहीं है कि पुराने की झाड़ू उसी दिन फेंक दें, इससे भी एक तरह से धन का नाश होता है। परंतु आपको नई झाड़ू लाने के बाद दिवाली की अगले दिन पुरानी झाड़ू को घर से बाहर निकालना है। उसी दिन पुरानी झाड़ू को ना फेंकें, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। तो इस प्रकार आप ये उपाय कर सकते हैं, आपको निश्चित तौर पर लाभ होगा। धन्यवाद।